असल में हिंदू हृदय सम्राट हो तो चलिए बॉम्बे से लेकर दिल्ली तक के मंदिरों के बाहर चलते हैं। कटोरा लेकर बैठने वाले मंदिर के बाहर हिंदू ही हैं। क्या कोई हिंदू हृदय सम्राट ऐसा है जो उनका पेट भरे? बताइए, कोरोना के काल में इस देश के अंदर माता बहनों ने सड़कों पर बच्चों को जन्म दिया, कहां मर गए थे हिंदू हृदय सम्राट? क्यों नहीं निकले घर से बाहर? Narendra Modi जी जो है चाय बेचा करते थे, कभी कहते थे मेरी माँ बर्तन झूठे बर्तन मांजा करती थी, मैंने भीख मांगी है, फकीर मांगी है, तो भीख में किसी ने दस लाख का सूट थमा दिया उनके हाथ में। और चलिए Rahul Gandhi ने तो इकतालीस हज़ार की टी शर्ट पहनी है, किसी ने तो देश की जनता को पंद्रह पंद्रह लाख की टोपी भी पहनाई है। वो पंद्रह पंद्रह लाख की टोपी पहनाने वाले को तो ढूंढ के दिखा दीजिए आप लोग। भाजपा वाले क्या भीख मांग के घर चला रहे हैं अपना? बताइए ना। भाजपा वाले कपड़े नहीं पहनते या भाजपा वाले जो जनता कपड़े फेंक देती है फटे पुराने वही पहन के घूमते हैं? उससे पहले भाजपा वाले जो हैं नहीं पहनते। भाजपा वालों के कुर्ते, Narendra Modi जी को किसने कुर्ता दिया दस लाख का? किसने दिया Narendra Modi जी को सूट वूट पहन के जाते हैं, लाखों रुपए का चश्मा लगाते हैं, किसने दिया? लाखों रुपए विदेशी यात्रा पे खर्च करते हैं, किसने दिया है? आप मुझे ये बताइए, उस टाइम पे ये हिंदू हृदय सम्राट कहाँ मर जाते हैं जब भारतीय जनता पार्टी का एमएलए एक बेटी के साथ बलात्कार करता है? भैया ये क्या है? आप भी तो फकीर की बात कर रहे हैं और आप तो भाइयों बहनों मेरी माँ बर्तन मांगती थी, मैं भीख मांगता था। अबे भैया तुम भीख मांगते थे तो जनता के हाथ में क्यों कटोरा थमा रहे हो?
पहले मांगते थे ना।
हैं? Rahul Gandhi ने तो कभी ये नहीं कहा कि मैं भीख मांगता था। Rahul Gandhi के बारे में क्या जानते हैं आप? Rahul Gandhi अगर फटा कुर्ता पहने तो भाजपा वालों को आपत्ति है, Rahul Gandhi इकतालीस हजार की टी शर्ट पहने तो भाजपा वालों को आपत्ति है। जरा ये बता दीजिए कि ये ये अनुराग ठाकुर के बेटे ने कौन सी कंपनी की टी शर्ट पहन रखी है, जरा ये बता दीजिए जरा। ये क्या Narendra Modi जी चाय बेच कर लाए थे? और Narendra Modi जी जो है चाय बेचा करते थे, कभी कहते थे मेरी माँ बर्तन झूठे बर्तन मांजा करती थी, मैंने भीख मांगी है, फकीर मांगी है, तो भीख में किसी ने दस लाख का सूट थमा दिया उनके हाथ में। और चलिए Rahul Gandhi ने तो इकतालीस हज़ार की टी शर्ट पहनी है, किसी ने तो देश की जनता को पंद्रह पंद्रह लाख की टोपी भी पहनाई है। वो पंद्रह पंद्रह लाख की टोपी पहनाने वाले को तो ढूंढ के दिखा दीजिए आप लोग। दूसरी बात ये कि Rahul Gandhi जी जो हैं उनके पिताजी देश के प्रधानमंत्री रहे, उनकी दादी जी इस देश की प्रधानमंत्री नहीं। अगर वो, और दूसरी बात ये कि Rahul Gandhi सांसद हैं, Rahul Gandhi के पास तीन लाख रुपए वो आती है, उनकी जो तनख्वाह मिलती है, उनको पेंशन मिलती है, तो Rahul Gandhi टी शर्ट पहन रहे हैं। तो आप ये बताइए ना, भारतीय जनता पार्टी के नेता क्या नंगे घूमते हैं? भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता कपड़े नहीं पहनता है क्या? ये अनुराग ठाकुर का बेटे ने कौन सी कंपनी की टी शर्ट पहनने की, जरा कोई ये बताए, या बताइएगा कोई?
वो कह रहे कि इतना महंगा टी शर्ट पहन के गरीबों की बात कर रहे।
अरे तो ये तो बता दीजिए, अनुराग ठाकुर के बेटे ने कौन सी पहन रखी है? फटे हुई पहन रखी है क्या अनुराग ठाकुर के बेटे ने टी शर्ट? है?
पता है आपको कौन सा ब्रांड है ये? है आपको Rahul Gandhi. और दूसरी बात ये कि Rahul Gandhi को पेंशन मिलती है, ठीक है ना, Rahul Gandhi को जो है सांसद है तो तनख्वाह भी मिलती है। अब दूसरी बात यह कि आप एक बात मुझे बताइए कि Rahul Gandhi क्या कितने की टी शर्ट पहनते हैं और कितने की टी शर्ट नहीं पहनते हैं? भाजपा वाले क्या भीख मांग के घर चला रहे हैं अपना? बताइए ना। भाजपा वाले कपड़े नहीं पहनते या भाजपा वाले जो जनता कपड़े फेंक देती है फटे पुराने वही पहन के घूमते हैं? उससे पहले भाजपा वाले जो हैं नहीं पहनते। भाजपा वालों के कुर्ते, Narendra Modi जी को किसने कुर्ता दिया दस लाख का? किसने दिया Narendra Modi जी को सूट वूट पहन के जाते हैं, लाखों रुपए का चश्मा लगाते हैं, किसने दिया? लाखों रुपए विदेशी यात्रा पे खर्च करते हैं, किसने दिया है? और लाखों रुपए टेलीप्रॉम्प्टर पे भी लगाते हैं और टेलीप्रॉम्प्टर बंद हो जाए तो आवाज भी बंद हो जाती है, हैं? Narendra Modi जी लाखों रुपए का सूट पहन के गरीबों की बात करते हैं, तब आपको याद नहीं आती है, तब सबके सब शांत हो जाते हैं। आज पूरे विपक्ष को, विपक्ष का जो मुद्दा है उसको कहीं ना कहीं गुमराह किया जा रहा है, विपक्ष के मुद्दे को घुमाया जा रहा है। दिल्ली से लेकर आज केरल तक, केरल से कश्मीर तक, कश्मीर से कन्याकुमारी तक देश की आवाज़ को जो है वो गुमराह किया जा रहा है। कहीं ना कहीं विपक्ष को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। लगातार देश के अंदर पड़ते ईडी और सीबीआई के छापे इस बात की गवाही दे रहे हैं कि कहीं ना कहीं इस देश का लोकतंत्र खतरे में है। देश की राजधानी दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार है जिनके ऊपर लगातार छापेमारी हो रही है, चाहे आम आदमी पार्टी के सत्येंद्र जैन हो, चाहे मनीष सिसोदिया हो शिक्षा मंत्री, उन पर लगातार कार्रवाई हो रही है। चाहे फिर विपक्ष के नेता Rahul Gandhi हो, चाहे फिर वो विपक्ष के नेता नीतीश कुमार हो, चाहे विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव हो, चाहे विपक्ष की अध्यक्ष राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी हो, चाहे फिर महाराष्ट्र के अंदर शरद पवार से लेकर नाना पटोले तक, सभी के विपक्ष की आवाज़ को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। देश के अंदर आज न्यूज़ चैनल्स को खोलकर देखा तो न्यूज़ चैनल्स में दिखाया जाता है कि एक व्यक्ति बोलता है कि देवेंद्र फडणवीस हैं हिंदू हृदय सम्राट, ठीक है ना। दूसरी ओर जब एक और व्यक्ति का भाषण सुनते हैं राज ठाकरे का, तो राज ठाकरे बताते हैं कि भैया ये है हिंदू हृदय सम्राट। तो आप मुझे ये बताइए, उस टाइम पे ये हिंदू हृदय सम्राट कहाँ मर जाते हैं जब भारतीय जनता पार्टी का एमएलए एक बेटी के साथ बलात्कार करता है? और आज मैं आज यहाँ खड़े होकर देवेंद्र फडणवीस को खुली चुनौती देता हूं, चेतावनी देता हूं, और जितने भी हिंदू हृदय सम्राट बनते हैं अपने आप को, सबको खुली चुनौती देता हूं। और एक बात कहता हूं, Mohit Sharma अक्सर इन शब्दों का प्रयोग नहीं करते, लेकिन आज प्रयोग करते हुए एक शब्द बोलता हूं कि अगर आपने मां का दूध पिया है और आप असल में हिंदू हृदय सम्राट हो तो चलिए बॉम्बे से लेकर दिल्ली तक के मंदिरों के बाहर चलते हैं। कटोरा लेकर बैठने वाले मंदिर के बाहर हिंदू ही हैं। क्या कोई हिंदू हृदय सम्राट ऐसा है जो उनका पेट भरे? बताइए। कोरोना के काल में इस देश के अंदर माताओं बहनों ने सड़कों पर बच्चों को जन्म दिया, कहां मर गए थे हिंदू हृदय सम्राट? क्यों नहीं निकले घर से बाहर? आज पूरा देश इस सवाल का जवाब जानना चाहता है। गणेश जी के, गणेश चतुर्थी के पावन अवसर पर, जब गणेश विसर्जन के पावन अवसर पर ये लोग मुख्यमंत्री जो बने पड़े हैं, आज शिंदे हाथ हिलाते हैं। शिंदे को भी बताया गया है हिंदू हृदय सम्राट। लोकतंत्र की धज्जियाँ उड़ाकर मुख्यमंत्री की कुर्सी हथियाते हो और अपने आप को हिंदू हृदय सम्राट बताते हो। शर्म आनी चाहिए। आज जिस प्रकार से जगह जगह लोकतंत्र की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, जिस प्रकार से आज शिंदे एटीट्यूड में, फुल एटीट्यूड में दाढ़ी बढ़ाकर हाथ दिखा रहे हैं यूँ करके जनता को, और जिस प्रकार से ये लोग सुप्रीम कोर्ट के जजों के साथ में फ़ोटो खिंचा रहे हैं, कोई इस देश में डेमोक्रेसी की कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं बची है, लोकतंत्र की कोई गरिमा नहीं बची है।
सवाल तो Rahul Gandhi जी के कंटेनर पे भी उठ रहा है कि लग्जरी कंटेनर है, एसी लगा हुआ है, ये कैसे नेता हैं जो
अरे भैया ये मुझे बताइए ना, NarendraModi क्या किसी झुग्गी में रहते हैं? NarendraModi का एक नेता बता दीजिए। अब आप एक बात बताइए, जिसने कभी बैट नहीं उठाया, जिसने कभी हाथ में गेंद नहीं उठाई, वो बना ना बीसीसीआई का सचिव। किस लिए बना? क्योंकि उसका पिताजी इस देश के गृह मंत्री हैं, उसके पिताजी इस देश के गृह मंत्री हैं, अमित शाह जी इस देश के गृह मंत्री हैं, इसीलिए जैसा उनका बेटा इस देश के अंदर बीसीसीआई का सचिव बन जाता है। हमारे और आपके पप्पा नहीं है ना गृह मंत्री, इसलिए नहीं बना पे। दूसरी बात ये, अनुराग ठाकुर के बेटे की मैंने आपको तस्वीर दिखाई, कितने रुपए की टी शर्ट पहनते हैं भैया? इस सवाल का आप जवाब देंगे।
तो
Rahul Gandhi कहाँ जाते हैं ये सब आपको पता है।
तो सवाल सवाल इस पे भी उठता है कि वो गरीबों के झोंपड़े में ढोंग करने नहीं जाते हैं मतलब जो आप बात कर रहे हो उनके बेटे की बात जो कर रहे हो आप टी शर्ट दिखा के वो कहते हैं कि वो गरीबों के झोंपड़े में जाके मतलब ये तो नहीं कहते कि मैं मतलब गरीबों को
कौन जी?
गरीबों का काम कर रहा हूँ।
जोड़ने आया हूँ अपने साथ मतलब इस तरह से।
आप मुझे ये बता दीजिए कि NarendraModi जी ने कहां इस देश को इमोशनल नहीं किया? मंच पे खड़े होके, भाइयों बहनों मैं तो गरीब माँ का बेटा हूं, मेरी माँ घरों में बर्तन मांजा करती थी, भाइयों बहनों मैंने तो भीख मांगी है, भाइयों बहनों मैं तो फक्कर फकीर था। ये क्या है? ये क्या है? ये बताइए ना। दस लाख का सूट पहन के हैं और आप डेढ़ लाख का बूट पहन के लाख रुपए का चश्मा लगा के गरीब की बात करते हैं, हैं? आप कौन से गरीब हैं? आपने तो इस देश को पंद्रह पंद्रह लाख की टोपी पहनाई है, देश को लाखों करोड़ों रुपए का चूना लगाया है। आप वीडियो देखेंगे NarendraModi जी की तो वीडियो देखेंगे तो आप भी हिल जाएंगे। ये NarendraModi जी ऐसे तैयार होते हैं जैसे दूल्हा तैयार होता है ना शादी के वक्त पर, ऐसे तैयार होते हैं मोदी जी। अब आप लोगों को आज दिखाना बेहद जरूरी है। जब आपने इस बात की बात ही करी है तो आपको मैं दिखाता हूं कि NarendraModi जी कैसे तैयार होते हैं। आप सभी के घर में शादी हुई होगी, दूल्हे को तैयार होते हुए आप सभी ने देखा होगा। अब एक दूल्हा देख लीजिए जिसने खुद दूल्हा बनके देश को कंगाल कर दिया। अब उस दूल्हे को मैं आपको दिखाना चाहता हूं, सबके सामने जो बात कर रहे हैं ना लाखों रुपए की टी शर्ट और ये सब चीजों की।
पहन रहे हैं, एयर कंडीशन्ड कमरों में एक लग्जरी ब्रांड का कपड़ा पहन रहे हैं, एयर कंडीशन्ड कमरों में बैठ रहे हैं, वातानुकूलित यात्रा करते हुए दिख रहे हैं, तो विवाद होना तो लाजमी है, क्योंकि आलिशान जीवन शैली गुजारने वाले ये नेता जब गरीबी की बात करते हैं, बेरोजगारी की बात करते हैं, तो देश की जनता इस विरोधाभास को पकड़ लेती है और देश की लगता को देश की जनता को लगता है कि
वीडियो शेयर कर।
तो प्रधानमंत्री है इतना तो बनता है ना।
शायद उनके साथ एक मजाक हो रहा है।
ये प्रधानमंत्री हैं, आप कह रही हैं इतना तो बनता है, आपके अंदर कोई शर्म नाम के
इनकी भी तो इनको भी
ब्रांड का कपड़ा पहन
नहीं। ए, ए,
सैलरी मिलती है इनका भी
रहे हैं, एयर कंडीशन्ड
ए, एक मिनट, हाँ तो
पेंशन मिलता है।
सैलरी मिलती है
वही तो हम आपको दिखा रहे हैं।
कमरों में बैठ रहे हैं, वातानुकूलित यात्रा करते हुए दिख रहे हैं, विवाद होना तो
तो एक मिनट एक मिनट, तो ये बताइए ना, NarendraModi जी बिना एसी के बैठे हुए हैं। दूसरी बात आपको दिखा देता हूँ, लड़कियाँ तैयार कर रही हैं मोदी जी का हेयर स्टाइल कर रही हैं, कपड़े सिलेक्ट करवा रहे हैं।
बेरोजगारी की बात देश की जनता इस
भैया ये क्या है? आप भी तो फकीर की बात कर रहे हैं और आप तो भाइयों बहनों मेरी माँ बर्तन मांगती थी, मैं भीख मांगता था। अबे भैया तुम भीख मांगते थे तो जनता के हाथ में क्यों कटोरा थमा रहे हो?
पहले मांगती थी ना।
हैं? Rahul Gandhi ने तो कभी ये नहीं कहा कि मैं भीख मांगता था। Rahul Gandhi के बारे में क्या जानते हैं आप? चलिए ये बताइए, इस देश का इतिहास को जब पढ़ेंगे तो मोतीलाल नेहरू उस वक्त पर तीस हजार रुपए कुछ का टैक्स दिया करते थे, उस समय के तीस हजार और आज देख लीजिए तीस लाख के बराबर हैं, ठीक है ना। तो आप उनकी बराबरी कर रहे हैं, हैं? और आप जो उनकी टी शर्ट की बात करें, महंगाई नहीं दिख रही आपको, बेरोजगारी नहीं दिख रही। अब Rahul Gandhi ने कभी ये तो नहीं कहा कि भैया मैंने भीख मांगी है, मेरे पास में खाने को रोटी नहीं है। ये तो आप ही चिल्लाते रहे हैं, आप ही ने चिल्लाया मैं तो भीख मांगता था, मेरी माँ बर्तन मांजा करती थी, मैं चाय बेचा करता था स्टेशन पे, बांग्लादेश लड़ने जाया करता था। ये सब तो आप ही बताते हैं, हमें तो नहीं पता था ना कि हमारे देश का प्रधानमंत्री चाय भी बेचता था, हमें तो नहीं पता था हमारे देश का प्रधानमंत्री भीख भी मांगता था, हमें तो नहीं पता था ना कि नहीं नहीं हमें तो नहीं पता था ना कि हमारे देश के प्रधानमंत्री की माताजी बर्तन मांजा करती थी दूसरों के घर में।
तो आपको तो गर्व गर्व होना चाहिए।
आप आ आके रो रो के सेंटिमेंटल और इनसे कोई जवाब कर ले, सवाल कर ले, भाइयों बहनों मैं गरीब हूँ, मैं गरीब परिवार से हूँ, मैं गरीब माँ का बेटा हूँ, इसीलिए ये लोग मेरे ऊपर सवाल उठाते हैं। अबे तुम्हारे ऊपर सवाल उठा दो तो तुम गरीब माँ के बेटे हो, हैं? और वैसे तुम दस लाख का सूट पहन के चल रहे हो, तुम कहाँ से गरीब माँ के बेटे हो? तुम तो ऐसे लोग हो कि जिन्होंने अपनी पार्टी के सारे नेता और मंत्रियों को टाटा, बिरला और अंबानी बना दिया और देश की जनता को फकीर बना दिया। आप तो वो चाहते हैं मोदी जी कि जैसे मैंने भीख मांगी ना, भीख मांगने का आभास इस देश की पूरी जनता करे। आपने पूरी देश की जनता के हाथ में कटोरा थमा दिया और देश की मीडिया को आज दुर्भाग्य है कि वो सुन लीजिए, देश की मीडिया के ऊपर आज मुझे शर्म आती है कि देश की मीडिया ये तो चर्चा करती है कि Rahul Gandhi कितने की टी शर्ट पहनते हैं।
नहीं, ये बताइए।
हम नहीं करना चाहते NarendraModi जी के ऊपर कोई पर्सनल टिप्पणी। मैं नहीं कहना चाहता था कि मोदी जी ने भीख मांगी है या उनकी माँ बर्तन मांजा करती थी या बांग्लादेश की लड़ाई लड़ती थी। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि चाहे Rahul Gandhi एक लाख की टी शर्ट पहने, एक करोड़ की पहने, चाहे दस करोड़ की पहने, सवाल यह है कि वो कभी भी आपने ये देखा, इस देश की मीडिया वो नहीं दिखा रही है कि उद्देश्य क्या है। उद्देश्य एक ही है कि जिस प्रकार से लोकतंत्र की कहीं ना कहीं धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। अभी आप देख रहे हैं तमाम विपक्ष अब एक हो रहा है, चाहे नीतीश कुमार हो, अरविंद के
क्या लगता है आपको भारत जोड़ने की ज़रूरत है इस टाइम पे? भारत जोड़ो यात्रा निकालने की ज़रूरत है? बीजेपी नेता ने तो ये भी कहा है कि पाकिस्तान से निकालिए, भारत तो पहले ही जुड़ा हुआ है,
हैं। अरे आप एक बात सुन लीजिए, सुन लीजिए, आपने कहा भारत जोड़ो यात्रा, आप ये मुझे बताइए विदेश से आज ही टिकट लेके आ रहे हैं हिंदुस्तान में?
पाकिस्तान से निकालिए वो तो। हाँ
हाँ हाँ पाकिस्तान से आ रहे हैं।
बताइए, आप विदेश से हैं क्या पत्रकार?
नहीं, भारत तो पहले ही जुड़ा हुआ है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब टुकड़ा हुआ था पाकिस्तान का, तो उसी को मतलब तंज कस रहे हैं बीजेपी नेता।
भारत तो पहले से जुड़ा हुआ है ना।
वो कह रहे हैं कि अगर टुकड़ा अगर जोड़ना है तो पाकिस्तान से करिए यात्रा शुरू, पाकिस्तान को जोड़िए।
बीजेपी के नेता तो अनपढ़, जाहिल और गवार हैं। जो नेता असेंबली में बैठ के पॉर्न वीडियो देखे वो क्या समझेंगे कि भारत जोड़ो का मतलब क्या है? ये बताइए ना आप मुझे। भारत जोड़ो यात्रा का मतलब है जिस प्रकार से देश के अंदर आंतरिक दरार डाली गई है, जिस प्रकार से पहले राजनेता सिर्फ हिंदू और मुसलमान का इस्तेमाल सिर्फ चुनाव के वक्त करते थे, लेकिन आज हिंदू और मुसलमान का इस्तेमाल जो है वो राजनीति से लेकर क्रिकेट के ग्राउंड तक पहुंच गया है। अगर गेंद कराने वाला कोई मुसलमान हो तो आप उसको पाकिस्तानी करार देते हैं, अगर गेंद कराने वाला इस देश में कोई सिख हो तो आप उसको खालिस्तानी करार देते हैं। तो कहीं ना कहीं आप भारत को तोड़ नहीं रहे हैं, भारत की एकता, अनेकता और अखंडता के ऊपर चोट नहीं कर रहे हैं, भारत की एकता अनेकता का प्रहार नहीं कर रहे हैं। क्या भारत देश को आप तोड़ने का प्रयास नहीं कर रहे हैं? तो इसीलिए इस यात्रा का मकसद सिर्फ यही है कि देश एक था, एक है और एक रहेगा, इस बात में कोई दोहराई नहीं है।
क्या लगता है आप, क्या लगता है इसको कांग्रेस, कांग्रेस को कुछ फायदा होगा इससे?
सुन लीजिए, मैं कोई कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूं या कांग्रेस पार्टी की फ्रेंचाइजी नहीं लेके बैठा हूं।
नहीं, आप फायदे तो नहीं, बड़ी तारीफ कर रहे हो Rahul Gandhi जी की,
आप भाजपा की दल नहीं नहीं, मैंने तो यहाँ पर सभी पार्टी की तारीफ करी है। मैंने तो यहाँ अरविंद केजरीवाल का भी जिक्र किया, उनकी पार्टी के नेताओं के ऊपर जिस प्रकार से कार्रवाई हो रही है ईडी की, उनके ऊपर भी चर्चा करी।
मोदी जी की तो नहीं की, मोदी जी की नहीं की,
मैंने ममता बनर्जी की भी चर्चा करी, मैंने नीतीश कुमार की भी चर्चा करी
मोदी जी की नहीं करी।
मोदी जी की नहीं की तारीफ,
है।
मोदी जी की नहीं करी।
मोदी जी की तारीफ करने में क्या दिक्कत?
मोदी जी की करी तो, मोदी जी की करी तो कि 10 लाख का सूट पहन के, 1.5 लाख का बूट पहन के और 1 लाख का चश्मा लगा के गरीब की बात करते हैं। इससे बढ़िया, अरे कैसी बात कर रहे हैं आप?
तंज कस रहे हो आप।
इससे बढ़िया क्या बात है कि मोदी जी, जो काम मोदी जी ने किया, आप देश की जनता को एक्सपीरियंस दे रहे हैं ताकि आने वाली जनता प्रधानमंत्री बने, तो इसलिए मोदी जी देश की जनता को कंगाल कर रहे हैं।
क्या लग रहा है मोदी जी के सामने कोई चेहरा है 2024 में?
सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, देश की जनता को मोदी जी कंगाल कर रहे हैं क्योंकि मोदी जी जानते हैं कि अब उनकी आयु ज़्यादा दिन की नहीं है। अब इसके बाद किसी ना किसी को प्रधानमंत्री की कुर्सी को संभालना है, तो प्रधानमंत्री का एक्सपीरियंस कहाँ से आएगा?
पढ़े लिखे तो चाहिए नहीं, अनपढ़ जाहिल गवार चाहिए, समझ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कराने वाले चाहिए। तो चाहिए कैसे? पहले एक्सपीरियंस के तौर पर भीख मांगनी आनी चाहिए, समझ रहे हैं, चाय स्टेशन पे सप्लाई करनी आनी चाहिए, समझ रहे हैं इस बात को, बांग्लादेश की लड़ाई लड़नी आनी चाहिए, तब कहीं जाके आप प्रधानमंत्री के लिए उसके प्रधानमंत्री की कुर्सी के लायक बनेंगे। दूसरी बात सुन लीजिए, इसीलिए देश के प्रधानमंत्री देश की जनता को गरीब करके उनको आभास दिलाना चाहते हैं कि मैं कैसे प्रधानमंत्री बना और मैंने कैसे भीख मांगी, और मैंने भीख मांगी तो बहुत हंस रहे थे ना तुम लोग, तो मैं भी कंगाल करूंगा, तुमसे भी भीख मंगवाऊंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।